Hello everyone, क्या हालचाल, मस्ती में। तो प्यारे दोस्तों, आज के सेशन में हमें डिस्कस करना है हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स। पहले कुछ बेसिक क्वेश्चंस रहेंगे, साथ में कुछ एडिशनल अच्छे लेवल के क्वेश्चंस भी इस सेशन में हम करने वाले हैं। तो चलिए सेशन शुरू करते हैं without wasting any time. Session की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिया गया है, the ice point of water, यानी कि ऐसा पॉइंट जहां पे क्या होता है, बर्फ बनती है। तो आइस पॉइंट की मैं बात करूं जीरो डिग्री सेल्सियस, या आइस पॉइंट आपके पास जीरो डिग्री र्यूमर आपके पास, या आइस पॉइंट की मैं बात करूं आपके पास माइनस, माइनस तो नहीं सॉरी, प्लस आपके पास 273.15 केल्विन, और इसके अलावा आपके पास 32 डिग्री फ़ारेनहाइट। ये आपके अलग-अलग स्केल है जहाँ पे वाटर का क्या रहता है, वाटर आइस के फॉर्म में रहता है। तो इनमें से आपके पास क्या हो जाएगा, ये वाला पार्ट आपका आंसर हो जाएगा। चलिए अगले पार्ट की बात कर लेते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, the temperature of your body increase from 27 degree Celsius, 27 से ये आपका, तो ये आपका कितना हो जाएगा सर 300 केल्विन, और ये कितना हो जाएगा सर आपके पास 400 kelvin. The radiation emitted by it increasing by the factor of, देखिए यहाँ पे आपके पास रेडिएशन इमिशन की बात कर रहा, हम स्टीफन्स लॉ का यूज करेंगे। This implies आपके पास E1 by E2 is equal to आपके पास T1 by T2, और इसकी पावर क्या हो जाएगी 4, और T1 by T2 आपके पास 300 बटा चार सौ, तो ये तीन बटा चार आपके पास, इसकी पावर क्या हो जाएगी 4। तो ये अगर आप देखते हो तो आपके पास रेशियो क्या आ जाएगा सर, तीन का आपके पास तीन तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस तीन इक्यासी आपके पास, और ये चार से दो सौ छप्पन आपके पास। अब इधर जब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 256 बाई 81 टाइम्स आपका इंक्रीज हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात की जाए आपसे, the dimensional formula for gas constant आपके पास आर आपके पास, तो आप ये इक्वेशन यूज कीजिए, PV is equal to आपके पास एनआरटी या फिर आरटी आप लेके चले, क्योंकि नंबर ऑफ मोल का यहाँ कोई डायमेंशन मुझे दिख नहीं रहा है। आर की अगर मैं बात करूं तो आर मेरे पास हो जाएगा पीवी, जिसको आप प्रेशर एनर्जी बोलते हो, डिवाइडेड बाय टेम्परेचर। तो ऊपर एनर्जी है तो ये मेरे पास हो जाएगा M L two T minus two, और नीचे टेम्परेचर है तो मेरे पास क्या हो जाएगा, थीटा। थीटा या केल्विन में भी आप ले सकते हो। तो M L two T minus two theta minus one आपके पास, M L two T minus two theta minus one आपके पास। ये universal gas constant R eight point three one four आपके पास, eight point three one four joule per kelvin per mole, ये आपके पास, ये आर की वैल्यू हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। First law of thermodynamics will be based on, ये क्या कहता है आपसे, D Q is equal to आपके पास D W plus D U आपके पास, या आप इसे कैसे लिख सकते हैं, del Q is equal to आपके पास डेल डब्ल्यू प्लस आपके पास del U. U internal energy, ये वर्क डन और ये एक्सटर्नल एनर्जी आपके पास। जैसे सिंपली आप इसे ये लेके चले, del Q is equal to आपके पास M C delta T. Work done को आप कैसे डिफाइन करेंगे, डेल डब्ल्यू आपके पास पी डेल्टा वी और डेल यू आपके पास किसके इक्वल हो जाएगा, एन सी वी आपके पास डेल्टा टी के इक्वल हो जाएगा। ये तीन पार्ट आप लेके चले, जितनी ये एनर्जी है उतनी ही ये रहेगी। ये कैसे है आपके पास कि मान लीजिए किसी सोर्स से एनर्जी जा रही है और कुछ एनर्जी का लॉस हो गया सिंक के अंदर, लेकिन इन दोनों का जो डिफरेंस रहेगा वो किसके बराबर हो जाएगा, वो वर्क डन के बराबर हो जाएगा। ओवरऑल तो जितनी एनर्जी निकली थी सारी, अगर इन दोनों का सम कर दे तो इसकी एनर्जी के बराबर हो जाएगा। It means it will obey conservation of energy, energy conservation को ये फॉलो करेगा। नेक्स्ट पार्ट आपके पास, when a copper ball is heated the largest percentage increase will occur in. देखिए हम जानते हैं अल्फा बीटा गामा आपके पास, ये कौन सा एक्सपेंशन होता है, ये लीनियर होता है, ये आपके पास सुपरफिशियल होता है और ये आपके पास क्यूबिकल एक्सपेंशन होता है। क्यूबिकल एक्सपेंशन, क्यूबिकल एक्सपेंशन किसको डिनोट करता है, ये वॉल्यूम को डिनोट करेगा। ये किसको, ये एरिया को डिनोट करेगा और ये किसको डिनोट करेगा, लेंथ को डिनोट करेगा। यहां अगर मैं बात करता हूं इनका रेशियो क्या होगा आपके पास, one ratio two ratio three, यानी सबसे ज्यादा एक्सपेंशन आपका किस में आ रहा है, वॉल्यूम में आ रहा है। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा सर, वॉल्यूम आपके पास लार्जेस्ट परसेंटेज इंक्रीज किस में, वॉल्यूम में।
नेक्स्ट पार्ट आपके पास, when a metal heat is metal rod is heated then expand because of, तो यहाँ से अगर मैं बात करूँ, मेरे पास ये मान लीजिए मेटल रोड है, जब एक्सपेंड किया जाता है तो पूरा पोर्शन इक्वल रेशियो में एक्सपेंड होता है, पूरा आपका इक्वल रेशियो में एक्सपेंड होगा। या मान लीजिए अगर होल है तो ये होल का साइज भी क्या हो जाएगा, लार्ज हो जाएगा पिक्टोरियल मेथड में। तो यहाँ अगर मैं मोलिकुलर डिस्टेंस की बात करूँ, ये आपके पास मोलिकुलर डिस्टेंस हो जाएगी इस तरीके से, ये मोलिकुलर डिस्टेंस है। तो यहाँ से अगर मैं बात करूँ, ये आपके पास इस तरीके से हो जाएगी। तो हम देख रहे हैं कि इसका रिजल्ट क्या आया हमारे पास, कि इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस एक्सपेंड करने पर क्या हो जाती है, इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस इंक्रीज हो जाती है। साइज ऑफ एटम इंक्रीज ये तो नहीं कहेंगे हम, distance among its atom increase, ये आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट आपके पास two bodies is said to be in thermal equilibrium. देखिए थर्मल इक्विलिब्रियम ये आपको कहां से मिला है, ये जीरोथ लॉ से मिला है आपको। थर्मल इक्विलिब्रियम या आप कह सकते हो स्टडी स्टेट, it means आपके पास क्या होता है, equal in temperature, equal in temperature आपके पास टेम्परेचर इक्वल हो तो there is flow of heat, equal temperature में no flow of heat, both have heat and but different temperature नहीं, सेम हीट डिफरेंट नहीं होगा, both are at same temperature. इसको बोलते हैं थर्मल इक्विलिब्रियम। थर्मल इक्विलिब्रियम का कंसेप्ट कहां से लिया हमने, जीरोथ लॉ से लिया है, और यही से हमें कंसेप्ट ऑफ टेम्परेचर मिला है, कंसेप्ट ऑफ टेम्परेचर मिला है, ये वाला part. The temperature of a substance is increase by, ध्यान से समझना इस स्टेटमेंट को, इंक्रीज बाय 27 डिग्री सेल्सियस। यानी कि अगर मान लीजिए पहले ये कितना था 0 डिग्री सेल्सियस, तो अभी कितना इंक्रीज हो गया है 27 डिग्री सेल्सियस। अगर मैं केल्विन में देखूं इसको, ये पहले क्या था आपके पास इतना केल्विन, तो अब ये कितना हो गया है, ये सर हो गया है 300.15 केल्विन। मतलब, मतलब अगर सर सेल्सियस में आपने कितना चेंज किया 27 का, तो केल्विन में भी कितना चेंज आएगा, चेंज इन टेम्परेचर 27 का ही आएगा।
तो यहां से ऑन केल्विन स्केल आपके पास ये आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑन केल्विन स्केल आपके पास ये आंसर रहेगा सर 27 केल्विन। अगर अलग अलग स्केल पे इस रेशियो की बात करें, ratio for change in temperature की बात करें, चेंज इन टेम्परेचर की बात करें, तो ये रेशियो मेरे पास क्या हो जाएगा, Celsius ratio, Kelvin ratio, Fahrenheit ratio, Reaumur आपके पास। तो ये आपके पास five ratio five ratio nine ratio four आपके पास रहेगा, इसके इक्वल हो जाएगा। ये आपके पास क्या आ गया है, चेंज इन टेम्परेचर का रेशियो आ गया है। तो अगर यहां से मैं बात करूं ये और ये अगर आप लेके चल रहे तो इनका रेशियो क्या रहेगा, वन रेशियो वन। तो यहां अगर वैल्यू कितनी दे रखी थी 27, तो यहां भी आंसर कितना आया हमारा 27 आया। तो आपका आंसर और ये आपका रेशियो ये आपको पता होना चाहिए। My dear friends, ये रेशियो ही आपको इजीली सोल्व करने में मदद करेगा। अगले क्वेश्चन पे चलिए। आपसे कह रहा है कि the Fahrenheit scale is corresponding to 253 Kelvin. तो सर मेरे पास रिलेशन होता है केल्विन माइनस 273.15 का, यहाँ क्योंकि फ्रैक्शन में कोई वैल्यू दे नहीं रखी है, divided by 5 is equal to आपके पास F minus thirty two divided by nine. यहाँ वैल्यू क्या दे रखी है केल्विन की, ये दे रखी है आपको 253, तो ये आपके पास 253 minus 273 divided by 5 is equal to F minus thirty two divided by nine. यहां से 20 बाई आपके पास 5, तो minus four, this implies F minus thirty two is equal to minus four, और ये नीचे 9 डिवाइड में था, ये मल्टीप्लाई में हो जाएगा। तो एफ की वैल्यू आपके पास माइनस छत्तीस प्लस बत्तीस आपके पास, तो माइनस चार डिग्री आपका आंसर आ जाएगा। ये आपका आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से ये जो रिलेशन आपके पास Celsius minus zero by five, Reaumur minus zero by four, ये रिलेशन आपके माइंड में ऑलरेडी सेट होना चाहिए। और जब आप थ्योरी के कंसेप्ट, ये थ्योरी पढ़ोगे, बार बार प्रैक्टिस करोगे, तो अपने आप से माइंड में छपते चले जाएंगे। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट पार्ट में। क्या कह रहा है कि water boil at lower temperature on high altitude. जैसे जैसे आप ऊपर की ओर जाओगे, हाइट पे अगर आप जा रहे हो, तो यहां पे क्या होता है वो देखिए, P A T M atmospheric pressure क्या होगा, डिक्रीज। तो इसका रिजल्ट क्या होगा, वेपर प्रेशर आपके पास वेपर प्रेशर तो वो क्या रहेगा आपके पास सेम उस टेम्परेचर पे, लेकिन एटमॉस्फेरिक प्रेशर आपका क्या है, कम है, ये डिक्रीज हो गया है। तो बॉइलिंग पॉइंट आपके पास क्या होता है, बॉइलिंग पॉइंट वो टेम्परेचर होता है जहां पे पी एटीएम किसके बराबर हो जाए, वेपर प्रेशर के बराबर हो जाए। तो यहां से आप देखोगे प्रेशर डिक्रीज होने का फायदा क्या होगा या नुकसान क्या होगा वो समझो आप। प्रेशर अगर डिक्रीज हो रहा है तो फ्रीजिंग पॉइंट आपके पास क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और बॉइलिंग पॉइंट आपके पास क्या होगा, क्वथनांक क्या होगा, ये घट जाएगा। और या मेल्टिंग पॉइंट की भी बात करूं तो ये भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। सामान्यतः आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या वजह है कि मान लीजिए तीन डिग्री सेल्सियस या चार डिग्री सेल्सियस ऐसे तापमान पे शिमला में स्नोफॉल है, दिल्ली में नहीं है, वजह तो वजह यह है कि जो सी लेवल से कितना वो ऊपर है, जितनी हाइट पे जाएंगे उतना एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो जाएगा, तो फ्रीजिंग पॉइंट बढ़ जाएगा। खैर यहां अगर बात की जाए तो यहां पे क्या होगा, atmospheric pressure is low there, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके पास specific heat of a substance is depend on, देखिए रिलेशन तो आप क्या लेके चलते हो, एम सी डेल्टा टी। तो अगर मैं बात करूं फॉर वाटर, ये आपके पास 1000 कैलोरी पर केजी पर डिग्री सेल्सियस, यानी हर एक किलोग्राम की वैल्यू ये है, इसका मतलब मास पे तो ये डिपेंड नहीं कर रही। उसके बाद अगर मैं बात करूं यहां से आइस की, तो आइस के लिए क्या रहेगा, ये 500 कैलोरी पर केजी पर डिग्री सेल्सियस। अब ये देखो दोनों के लिए पर केजी पर डिग्री सेल्सियस, इसका मतलब टेम्परेचर का भी कोई लेना देना नहीं है और वॉल्यूम का भी कोई लेना देना नहीं, ये डिपेंड करेगा नेचर ऑफ मटेरियल पे। हर मटेरियल के लिए वैल्यू आपके पास अलग रहेगी, तो it will be depends on nature of material आपके पास। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहां से, द थर्मल कैपेसिटी आपके पास of a body depends on Q is equal to आपके पास C delta T. Thermal capacity will be depends on, तो थर्मल कैपेसिटी के अंदर आपके पास ये वाला पार्ट तो है ही नहीं, हीट गिवन नहीं आपके पास, टेम्परेचर राइज, जैसे सी की वैल्यू जिसके लिए ज्यादा उसके लिए आपके पास डेल्टा टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो यहां से हम देख लेते हैं कितना ज्यादा इसके अंदर टेम्परेचर चेंज आया है, depends on change in temperature आपके पास थर्मल कैपेसिटी।
नेक्स्ट, अब ये वाला जो आपका कंसेप्ट है, good absorber is a good radiator of heat आपके पास, ध्यान देना यहां से अगर मैं बात करता हूं आपसे स्टीफन्स लॉ, और ये आपके लिए एक होमवर्क का भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि इसमें से कुछ चीजें हैं जो डायरेक्ट आपके सिलेबस में, कुछ चीजें आपको अलग से भी ऐड करनी पड़ेगी। स्टीफन्स लॉ तो आप पढ़ते हो, energy radiated by a body या black body is directly proportional to fourth power of its absolute temperature. Wien's law की अगर मैं बात करूं, minimum wavelength associated with the temperature is constant आपके पास, ये वेन्स लॉ आपके पास। अब आपको देखना है कि ये किरचॉफ्स लॉ और प्लैंक लॉ में से कौन सा है, ये आपको बताना, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दें और साथ में जो सेशन में आपको कुछ और इंप्रूवमेंट करवाना है तो वो भी आप कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, water is usually heat, water liquid में आएगा तो कंडक्शन आप हटा दीजिए, रेडिएशन हो सकता है लेकिन इसने कहा यूजुअली, तो यूजुअली कौन सा मेथड काम करता है यहाँ, कन्वेक्शन। जैसे आपका boiling of water, heat radiated, sorry heat transfer by molecule with actual movement of molecule आपके पास, तो बॉइलिंग आपके पास, या मैं बात करूं यहां से अगला पार्ट बॉइलिंग के अलावा यहां से बॉइलिंग ऑफ वाटर आप ले सकते हो, या आप इवेपराइजेशन या फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड आप ले सकते हो। तो ये कन्वेक्शन के अच्छे एग्जाम्पल हैं, formation of cloud, boiling of water, इस तरीके के अच्छे एग्जाम्पल हैं ये based on convection. Next part आपके पास, the coefficient of thermal conductivity is depends on, अगर क्यू की बात करूं मैं तो ये रहता है K A delta T small T by L आपके पास। अब ये के क्या है आपके पास, coefficient of, coefficient of thermal conductivity आपके पास, कोफिशिएंट ऑफ थर्मल कंडक्टिविटी आपके पास। एक बार के लिए इसका यूनिट डायमेंशन भी देख लूं, के हो जाएगा आपके पास Q by T L by A delta T, तो इसके लिए यूनिट बन जाएगा आपके पास वाट पर मीटर पर केल्विन आपके पास। डायमेंशन अगर इसके लिए निकालना हो हमें तो वो वाट का रहेगा M L two T minus three आपके पास, एक एल यहाँ से कैंसिल कर दो तो आप M L T minus three K minus one या ये थीटा माइनस वन आपका हो सकता है। अब ये किस पे डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है depends on nature of material, depends on nature of material.
हर एक मटेरियल का अलग अलग रहेगा। नेचर ऑफ मटेरियल आपके पास, ठीक है। तो देखो इनमें से अगर कहें कि टेम्परेचर डिफरेंस या थिकनेस या एरिया की बात करें तो ये दोनों फॉर्मूले में है, तो ये चीज आपको पहले से भी क्लियर हो जानी चाहिए कि दो तो आंसर नहीं होंगे इसके। तो आप आंसर क्या लेके चलेंगे, नेचर ऑफ मटेरियल आपके पास। इन स्टेडी स्टेट ये मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, there are no flow of heat आपके पास, क्योंकि इसका मतलब ही क्या होता है, इक्वल इन टेम्परेचर। इसी को बोलते हैं हम थर्मल इक्विलिब्रियम, थर्मल इक्विलिब्रियम आपके पास, या आप कह सकते हो equal in temperature, equal in temperature आपके पास। ये चीज आपको पता होनी चाहिए। बड़ा अच्छा क्वेश्चन था ये भी आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि फ़ारेनहाइट और सेल्सियस के बीच रिलेशन, तो ये ऑलरेडी हम जानते हैं C minus zero by five is equal to F minus thirty two divided by nine, या इसे आप लिख सकते हो C minus zero by hundred is equal to F minus thirty two by one eighty आपके पास। तो इनमें से कौन सा, पहली बात तो एफ प्लस दे रखा उनको कट कर दो, ये आपके पास आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए next, coefficient of cubical expansion will be minimum. देखिए यहाँ पे वॉल्यूम की अगर बात करूं मैं वाटर के लिए, तो वाटर का होता है अनएमलेस बिहेवियर, कुछ इस तरीके से आप बिहेवियर मान के चलो। तो ये वॉल्यूम मिनिमम कितने डिग्री सेल्सियस पे, चार डिग्री सेल्सियस। जीरो से चार आपका वॉल्यूम क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, डेंसिटी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। वही चार से आगे आपके पास वॉल्यूम क्या करेगा, इंक्रीज, और डेंसिटी क्या करेगा, डिक्रीज। चार डिग्री सेल्सियस पे आप देखोगे वॉल्यूम मिनिमम है और डेंसिटी मैक्सिमम है, ये वाला पॉइंट। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा सर, फोर डिग्री सेल्सियस आपका आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की बात की जाए बॉयल्स लॉ, तो बॉयल्स लॉ ओबे करता है आइसोथर्मल प्रोसेस। आइसोथर्मल प्रोसेस आपके पास ये कहता है कि in case of isothermal process the volume is inversely proportional to pressure applied, या आप इसे ये लिख सकते हो पीवी कांस्टेंट आप, या आइसोथर्मल है तो कई जगह आपको ये भी रिलेशन यूज करना पड़ सकता है, पीवी बाई टी कांस्टेंट आपके पास। और न्यूमेरिकल के लिए ये आपका अच्छा फॉर्मूला हो सकता है, P one V one by T one is equal to आपके पास P two V two by T two.
ये वाला पार्ट आपके पास। तो इनमें से कौन सा सही है सर? पहला ऑप्शन आपका सही है, ये वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करूं, क्या कह रहा है यहां से, एक और ऐसा क्वेश्चन जो आपके लिए किसका काम करेगा, एच डब्ल्यू का काम करेगा। बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है, कुछ मैं ऑप्शन एलिमिनेट कर देता हूं। फर्स्ट लॉ जो मैंने आज आपके सेशन में बता दिया था, क्या कह रहा है, जीरोथ लॉ मैंने आपको बता दिया, आपको इनमें से देखना है कि ये स्टेटमेंट किसके आपके पास, सेल्सियस स्टेटमेंट है या प्लांक स्टेटमेंट आपके पास, ये आपको बताना है। देखिए दोनों को अगर आप कॉम्बिनेशन करो तो दोनों ये कहते हैं कि एफिशिएंसी कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं हो सकती, मतलब ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है कि सारी हीट आपकी वर्क डन में खर्च हो जाए, नो लॉस ऑफ हीट। दूसरी बात ये देखो, मान लीजिए कि ये सोर्स है, इसका टेम्परेचर कितना सौ, ये सराउंडिंग है, इसका टेम्परेचर कितना बीस डिग्री सेल्सियस। जब एक स्टेज ऐसी आएगी यहां से हीट जारी जारी और इसका टेम्परेचर सौ से घट के कितना हो गया बीस, क्या अब इसमें से हीट निकलेगी? नहीं सर, इक्वल टेम्परेचर होने के बाद हीट नहीं निकलेगी। तो इसका मतलब क्या हम इसका हंड्रेड परसेंट यूज कर पाए? आंसर होगा नो। तो ये जो स्टेटमेंट है ये हमें कहां से पता चलती है? सेकेंड लॉ से पता चलती है। फर्स्ट लॉ हमें ये नहीं बता पाया था direction of flow of heat क्या होगी आपके पास, या इस तरीके से एफिशिएंसी की चर्चा नहीं कर पाया था, तो हम किसके बारे में पढ़ते? सेकंड के बारे में। तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में आप ये भी कमेंट करते हैं कि इन दोनों में से कौन सा आपका आंसर सही है। नेक्स्ट आपका एक रेफ्रिजरेटर आपका ऑपरेट करता है किस पे, माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस और टी डिग्री सेल्सियस आपके पास। The coefficient of performance is आपके पास क्या होगा, नाइन होगा। तो आपको टी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, आपको टी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो यहां आपके पास रिलेशन आप एक तो आपका होता है efficiency of Carnot heat engine, जो कि किसके बराबर होता है, T one minus T two by आपके पास टी वन, इसके इक्वल होता है। परसेंटेज में निकालोगे इसको आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इतने परसेंट हो जाएगी। लेकिन हीट पंप या रेफ्रिजरेटर के लिए आपको क्या निकालना होता है, coefficient of performer, coefficient of performance आपके पास, ये आपके पास क्या रहेगा। फटाफट से एक बार कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताओ कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस हमारे पास क्या रहेगा। बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस हमारे पास। जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ कि इसका आंसर क्या रहेगा। बड़ा प्यारा न्यूमेरिकल, सीधा फॉर्मूला बेस्ड। लेकिन जब भी आप एफिशिएंसी निकालें या कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस आप निकालें तो आपको हमेशा टेम्परेचर केल्विन में लेना है।
अब तक तो आंसर आ जाना चाहिए था सबका, आ गया भी आंसर सबका। चलिए देखिए, यहां से एफिशिएंसी का आपने लिया है हीट इंजन वाला केस, इस पे उल्टा आप ले लीजिए, T two T one minus T two आपके पास। तो ये जो दो टेम्परेचर आपको दे रखे, इसको मान लीजिए आप टी वन और इसको मान लीजिए आप टी टू, और अब आप सोल्व कीजिए। इसे आप केल्विन में जब लेके आएंगे तो ये आपके पास क्या हो जाएगा, 270 केल्विन, ये वैल्यू आपके पास दे रहा है। अब यहां से आपको देखना है कि आपका आंसर क्या होगा। सर ये आप मान के चलिए 270 और ये आपके पास T माइनस 270 आप मान के चलिए। Find the value of T यहां से, और ये वैल्यू किसके इक्वल दे रखी है, ये सर 9 के इक्वल दे रखी है। तो 90 minus nine into two seventy is equal to two seventy आपके पास। ये इधर जाएगा आपके पास यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई की, ठीक है सर, ये बन जाएगा मेरे पास नाइन बाई वन, इसके साथ ये वाला, ठीक है। तो नाइन टी मेरे पास किसके बराबर बन जाएगा, तो ये बन जाएगा टेन इंटू टू सेवेंटी, सत्ताईस सौ, नौ, नौ से करोगे तो आपके पास कितना आ जाएगा सर, नौ से मेरे पास आ जाएगा ये नौ तीन सत्ताईस, तीन सौ केल्विन आ जाएगा मेरे पास। टी की वैल्यू क्या आ गई, 300 केल्विन। तो अगर केल्विन में निकालना है तो ये आपके पास, और सेल्सियस में निकालना है तो ये आपके पास, वो देख लेना जिसमें भी आपको दे रखा हो। तो इट्स कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मर आपके पास टी डिग्री सेल्सियस आपको निकालना है, डिग्री सेल्सियस, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। हमेशा इस क्वेश्चन को आप किस में लेके सोल्व करोगे, हमेशा आप इसे केल्विन में लेके सोल्व करोगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास थर्मोडायनेमिक्स प्रोसेस जिसमें वॉल्यूम कांस्टेंट रहेगा आपके पास। देखिए एडियाबैटिक में एनर्जी आप कांस्टेंट लेके चलोगे, आइसोबारिक में प्रेशर आप कांस्टेंट लेके चलोगे।
आइसोकोरिक में वॉल्यूम आप कांस्टेंट लेके चलोगे और आइसोथर्मल में आप टेम्परेचर कांस्टेंट लेके चलोगे। दो चीज और इसमें, ये आपकी स्लो प्रोसेस है और ये आपकी इंस्टेंटेनियस प्रोसेस है, इंस्टेंटेनियस प्रोसेस। तो क्वेश्चन का आंसर आपका क्या था, ए था। और ये किसमें हम यूज करते हैं, ये गैलुशक लॉ के अंदर यूज करते हैं, गैलुशक लॉ की बात करते हैं। गैस लॉ में आपको ये चीजें पढ़नी है। तो उम्मीद है कि ये सारी चीजें आपको समझ आ रही होंगी, बेहतर तरीके से आप सोल्व कर पा रहे होंगे। अब सर आप भी ये चाहते हो कि ये सारे न्यूमेरिकल्स आप इसी तरीके से एक बार में ही देखते सोल्व कर लो, तो आपको करना क्या है, आपको थ्योरेटिकल कोर्स आपका जो कोर्स है उसको प्रॉपर तरीके से रीड करना है। कोर्स कहाँ है आपका, कोर्स आपका अड्डा 24/7 एप्लीकेशन पे जाएंगे आप, all courses, government job exam, teaching और आपका KVS PGT. KVS PGT पे आप जाएंगे तो यहां आप देखोगे व्यू ऑल और आपका फिजिक्स का कोर्स ये रहा। कोर्स आपका स्टार्ट हो रहा है थर्टीएथ से। इसका स्टडी प्लान जैसे ही आप सर्च करोगे तो ये देखिए यहाँ स्टडी प्लान है, ये आपका सारे सब्जेक्ट आपको इसी एक सिंगल कोर्स में मिलने वाले हैं। और इस कोर्स का प्राइस आप जब देखोगे तो काफी ज्यादा आपको नजर आएगा। जैसे यहां से मैं बात करूं 9,999, view offer, enter coupon code Y575, apply, और आपका जो कोर्स का प्राइस हो जाएगा छह महीने के लिए दो हजार दो सौ निन्यानवे रुपये by using code Y575। इस कोड का जब आप यूज करेंगे तो आपके पास ये आ जाएगा। उम्मीद है कि यहां तक की चीजें आपको क्लियर हो गई होगी। तो आज के इस सेशन में हम रखते हैं इतना ही। सेशन आपको पसंद आया हो तो भी आप कमेंट करें, सेशन में कुछ चीजें और अगर आपको ऐड करवानी तो भी आप कमेंट करें। तो आज की इस सेशन में रखते हैं हम इतना ही। फाइनली जय हिंद, जय भारत।